नमस्कार बच्चो कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.4 का तीसरा प्रशन हम कर रहे हैं इसका दूसरा भाग है साइन 25 डिग्री इंटू कॉस 55 डिग्री प्लस कॉस 25 डिग्री इंटू साइन 25 डिग्री इसका आमान हमें निकालना है देखे साइन 25 और कॉस 65 के बीच में कोई निशान नहीं है इसका मतलब यह आपस में गुना हो रहे है यह प्लस है कॉस 25 और साइन 25 के बीच में भी कोई निशान नहीं है इसका मतलब यह भी आपस में गुना हो रहे है तो आईए आप इसे हल करने का प्रयास करते हैं देखे बच्चो पहली रकम है साइन पचीस डिगरी इसको ऐसे ही रहने देंगे इंटू कॉस 65 को मैं लिख सकता हूँ 90 माइनस पचीस डिगरी क्योंकि 90 में से 25 माइनस करने पर 65 प्लस पहली रकम को मैं ऐसे ही लिख लेता हूँ कॉस 25 डिगरी साइन 65 को मैं लिख सकता हूँ 90 माइनस पचीस डिगरी क्योंकि 90 में से 25 डिगरी माइनस करने पर आता है इससे क्या अंतर आएगा बच्चो मैं अभी आपको बता रहा हूँ देखिए sin 25 degree into cos 90 minus theta होता है sin theta cos 90 minus 25 होगा sin 25 degree plus cos 25 को ऐसे ही लिखेंगे into sin 90 minus theta होता है cos theta यानि sin 90 minus 25 degree होगा cos 25 degree अब देखें बच्चो इसका यदि आप चाहें तो यहां bracket में इसका कारण लिख सकते हैं sin 90 minus theta बराबर cos theta और cos 90 minus theta बराबर sin theta यह sketch की बज़े से थोड़ी handwriting है थोड़ा साथ देख लीजेगा इसके बाद बच्चो देखें sin 25 गुना sin 25 x into x x square sin 25 into sin 25 sin square 25 degree plus cos 25 into cos 25 cos square 25 degree अब यह हो गया sin square theta plus cos square theta जो की होता है 1 क्योंकि sin square theta plus cos square theta 1 के बराबर होता है सर्वसमिका के हिसाब से इसकार्थ ही है कि sin 25 into cos 65 plus cos 25 into sin 65 जब हम इसको आगे हल करेंगे तो यह बच्चो किसके बराबर आजाएगा 1 के बराबर आजाएगा और यही हमारा उत्तर है यही हमें मान ग्यात करना था तो देखें यह बहुत सरल था सिरफ इसमें क्या याद किया हमने 65 को 90-25 लिखा इधर भी 65 को 90-25 लिखा इससे क्या होगा 25 25 25 पूरी लाइन में 25 डिगरी ही रह जाएगा कॉस 90-25 होता है साइन पचिस तो साइन पचिस गुना साइन पचिस साइन स्केर पचिस साइन नबबे माइनस पचिस होता है कॉस पचिस तो कॉस पचिस इंटू कॉस पचिस प्रशनों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पे आप बाकी प्रशनों को भी देख सबते हैं धन्यवाद